तो हे गाइस, फाइनली हम लोगों के पास अभी नॉइज़ की वॉच आ चुकी है। इसका मॉडल icon 2 है, आप देख सकते हो यहाँ पे। और यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है। यहाँ पर आपको two twenty four into seven hertz का रेट मीटर मिल जाता है और यहाँ पे आपको कैमरा कंट्रोल भी मिलेगा। एंड आपको यहाँ पर इतने सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। तो अभी हम लोग इसको ओपन कर लेते हैं। वारंटी कार्ड मिल जाता है, आप देख सकते हो यहाँ पे ये अपना वारंटी कार्ड है। और यहाँ पर कुछ स्टिकर्स हम लोगों को दिए गए हैं, बाकी ये अपनी बुक है। तो अभी हम लोग जल्दी से वॉच को निकाल लेते हैं और इसको mobile से Connect करना सीखते हैं। तो यहाँ पर हम लोगों को ये चार्जर कनेक्टर दिया गया है और यहाँ पर ये अपनी वॉच है। तो आपको इस वॉच को mobile से Connect करना है, तो इसके लिए आपको यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करके रखना है। तो ये हम लोगों को कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी। तो अभी हम लोग इसको mobile से Connect करते हैं। तो इसके लिए हम लोग को एक मोबाइल लेना पड़ेगा और इसके लिए आपको प्ले स्टोर पे जाने के बाद में नॉइज़ फिट का एक ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो ये अपना ऐप रहेगा, आप इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा। फाइनली अपना ऐप इंस्टॉल हो चुका है और अभी इसको जल्दी से हम लोग ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले आपको इसको ओपन कर लेना होगा। उसके बाद में आपसे यहाँ पर जेंडर पूछ रहा है एंड बाकी का यहाँ से हम लोग सबमिट कर लेते हैं। पहले
तो यहाँ से कुछ इस तरह से अलाउ करेंगे हम लोग, उसके बाद में कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। अब उसके बाद में यहाँ टू ऐड पर आपको क्लिक करना है और अलाउ कर देना है। फिर से हम लोग यहाँ अलाउ पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद में ये अपना ब्लूटूथ ओपन कर देगा और यहाँ पर कुछ इस तरह से ये ऑप्शन आएगा, इस पर हम लोग टैप कर देंगे। तो हम लोगों का जो वॉच है वो यहाँ पर Connect हो चुका है। आप देख सकते हो यहाँ पर पेयरिंग सक्सेसफुल लिख के आ रहा है और यहाँ से आप देख सकते हो टिप्स वगैरह आ रही हैं। स्टार्ट पर क्लिक करेंगे, उसके बाद में swipe up to see the quick setting, तो यहाँ से हम लोग इसको स्वाइप करेंगे और यहाँ से देख सकते हो पूरा सब कुछ शो करने लगा है हम लोगों को। और उसके बाद में यहाँ पर फिर से एक ऑप्शन आ रहा है pair your noise icon 2, तो यहाँ पर हम लोग को गो टू सेटिंग पे जाना है और यहाँ से सेटिंग्स अलाउ हो जाएगी। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो पेयर एंड Connect क्लिक कर देना होगा और यहाँ से पेयर कर देंगे हम लोग। उसके बाद में अब हम लोग की जो वॉच है वो Connect हो चुकी है और यहाँ से आप देख सकते हो पूरा ये सब ओपन हो चुका है हम लोगों का। और उसके बाद में अब हम लोग यहाँ से वॉलपेपर वगैरह सब कुछ चेंज कैसे करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ।
पर ऑप्शन दिख रहा होगा ये वाला, इस पर क्लिक करेंगे, वॉच फेसेस पे हम लोग क्लिक कर देंगे और उसके बाद में आपको यहाँ पर इस तरह से इतना दिख रहा है। अभी यहाँ पर ये वाला लगा हुआ है तो हम लोग इसको ये वाला लगाएंगे।
यहाँ पर आप देख सकते हो ये वाला एक्टिवेट हो गया है। एंड ये वाले पे क्लिक कर देंगे तो ये वाला एक्टिवेट हो गया है। एंड ये वाला जो भी आप चाहो वो वाला एक्टिवेट कर सकते हो। तो अब मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसे आपको कोई फ़ोटो ऐड करनी है तो वो फ़ोटो कैसे किस तरह से ऐड कर सकते हो। उसके लिए आपको एडिट वाले पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर सेलेक्ट फ़ोटोज़ में आना होगा और उसके बाद में अपना जो फ़ोटोज़ होगा वो फ़ोटोज़ यहाँ पे आ जाएगा। और अभी हम लोग फ़ोटो को ऐड करके आपको इसमें सेट करके दिखाते हैं। ये वाला फ़ोटो हम लोगों ने ले लिया है और यहाँ से अभी हम लोग इसको सेव करके दिखाते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हो, सेव पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पर सेव होने लगा है। तो जैसे ये हम लोग का सेव होता है आपके सामने यहाँ पर वॉलपेपर शो हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर अपना फ़ोटो लग चुका है। और यहाँ से अब मैं आपको कॉलिंग भी करके दिखा देता हूँ किस तरह से कॉलिंग होता है। तो उसके बाद में अगर आपको नोटिफिकेशंस ऑन करनी है तो आप नोटिफिकेशंस भी ऑन कर सकते हो यहाँ से। अगर आपका फ़ोन का चाहिए तो आप फ़ोन का ऑन कर सकते हो। उसके बाद में अगर आपको मैसेज का चाहिए तो आप मैसेज का, फेसबुक का, सबका आप इधर से ऑन कर सकते हो। जैसे मैं आपको फ़ोन करके दिखा देता हूँ। तो इधर आप देख सकते हो इस तरह से आपका ये शो करेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो अगर इसका स्पीकर ऑन करेंगे
मध्ये चालू ठेवण्याकरिता पाच दाबा.
तो आप देख सकते हो
గుజరాతీ માટે છ દબાવો. తెలుగులో కొనసాగించడానికి ఏడు నొక్కండి.
और आपको यहाँ पर हिस्ट्री भी देखने को मिलेगी। आप यहाँ से हिस्ट्री भी देख सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।